हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Asma. Welcome to Ashma special kitchen. Friends, आज मैं लेकर आई मूंगफली की कतली वाली हलवा। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनके तैयार होता है। आपको जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसको बनाने का तरीका देख लेते हैं। मूंगफली की कतली वाली हलवा बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम मूंगफली। इसको हमें रोस्ट करना है। इसको मीडियम फ्लेम पे हमें कलर चेंज होने तक अच्छे से रोस्ट कर लेना है। मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं इसके छिलके अलग हो रहे हैं। कुछ देर के लिए हमें अच्छे से और रोस्ट कर लेना है। अब ये बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। सारे मूंगफली को हमें निकाल लेना है और इसको अच्छे से ठंडा होने देना है। ठंडे हो जाने पे इसको छिलका मैंने अच्छे से हटा के साफ कर लिया था। अब हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार। इसको हमें दरदरा सा पीस लेना है। आपको बिल्कुल फाइन नहीं करना है, दरदरा सा ही पीसना है, तभी इसको खाने में ज़्यादा मज़ा आता है। अब देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह से हमें इसको पीसना है। सारे मूंगफली को मैंने पीस लिया है और कुछ बड़े-बड़े से चंक्स इसमें जो खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। बिल्कुल इसी तरह से हमें पीसना है इसे। सबसे पहले हमें एक ट्रे को ग्रीस कर लेना है। आप तेल या घी से भी ग्रीस कर सकते हैं। इस प्रोसेस को हमें पहले ही करना है क्योंकि बाद में हमें वक्त नहीं मिलेगा। अब इसको हम साइड में रख देंगे। अब हम लेंगे सेम कढ़ाई, उसमें मैं ऐड करूँगी 1 कप पानी। इसी के साथ मैं इसमें 300 ग्राम चीनी भी ऐड करूँगी। 500 ग्राम मूंगफली और 300 ग्राम चीनी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको मीठा थोड़ा कम चाहिए तो आप चीनी को थोड़ा सा कम कर सकते हैं। चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देना है। चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम 4 से 5 इलायची डालेंगे। इसको ऐसे तोड़ के डालना है ताकि इसका फ्लेवर चाशनी के अंदर खूब अच्छे से आ जाए।
इसको हमें अच्छे से पकाना है। इसी के साथ हमें एक टेबल स्पून घी ऐड करना है। अब घी ज़रूर डालें, घी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इलायची का फ्लेवर चाशनी के अंदर अच्छे से आ चुका है। सारे इलायची को हम निकाल लेंगे, नहीं तो ये मुंह में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। आप यहाँ इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। चाशनी अब गाढ़ी हो चुकी है, इसको हम चेक करेंगे। चिपचिपी सी हो गई है। अब ये एक तार की चाशनी बन रही है, देख सकते हैं। इस स्टेज पे हमें पिसी हुई मूंगफली ऐड कर देना है। सारी मूंगफली को हमें ऐड कर देना है। इसी के साथ हम कुछ ग्रेट किया हुआ नारियल और थोड़े से किशमिश ऐड करना है। अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इस प्रोसेस को हमें फास्ट करना है। ग्रेट किया हुआ नारियल थोड़ा सा और ऐड करूँगी, मुझे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। इसको अच्छे से हमें चलाना है। फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। खूब अच्छे से हमें इसको चलाना है। अब कढ़ाई छोड़ने लगी है, इसका मतलब ये, ये हो चुका है। अब इसको हम ट्रे में निकाल लेंगे। फटाफट से हमें करना है इस प्रोसेस को। सारे मिक्सचर को हमें निकाल लेना है ट्रे के अंदर। मिक्सचर बहुत गर्म है, आप हाथ मत लगाइएगा, नहीं तो हाथ जल जाएंगे। इसे स्पून की हेल्प से हमें फैला देना है। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है ये रेसिपी। इसमें थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ नारियल ऐड करूँगी, देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। अभी ये मिक्सचर गर्म है, गर्म में ही इसको हमें कट कर लेना है। मैं इसका बर्फ़ी का शेप दूंगी, आप इसे अपने हिसाब से इसको शेप दे सकते हैं, आपको जो शेप पसंद है। आप इसको सर्कल या बर्फ़ी का भी शेप दे सकते हैं।
सारे पीसेस को हमें कट कर लेना है। अब ये ठंडी हो चुकी है। सारे पीसेस को हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। आप इसे स्टोर करके 10 से 15 दिन के लिए भी डिब्बे में रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। बहुत ही बेहतरीन मूंगफली की कतली बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनी है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा।
फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियोस को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.